हेलो स्टूडेंट्स, हम उत्तराखंडएकसमग्रअध्ययन को स्टडी कर रहे थे और अपने प्रीवियस लेक्चर में हम उत्तराखंड के ऐतिहासिक, धार्मिक व पर्यटन स्थलों के बारे में स्टडी कर रहे थे। स्टूडेंट, इसमें हम पढ़ेंगे, आज हम यहाँ से पढ़ेंगे। इसमें पहला पॉइंट है उत्तराखंड के अभी भी कुछ जो धार्मिक स्थल हैं, जो सांस्कृतिक स्थल हैं, अभी भी वो कुछ बचे हुए हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। और आज अपना जो ये टॉपिक है उत्तराखंड के प्रमुख ऐतिहासिक, धार्मिक व पर्यटन स्थल, इनको इस टॉपिक को आज कंप्लीट करेंगे। स्टूडेंट, इसमें पहला पॉइंट है कुंजापुरी देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है। स्टूडेंट, कुंजापुरी देवी मंदिर नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल में स्थित है। स्टूडेंट, जो कुंजापुरी देवी मंदिर है वहाँ पर सती माता के शरीर का ऊपरी भाग की पूजा होती है। तो स्टूडेंट, इसीलिए जो कुंजापुरी देवी मंदिर है उस, उस, उसकी जो स्थापना की गई है वो नरेंद्र नगर टिहरी डिस्ट्रिक्ट में की गई है। स्टूडेंट, जो कुंजापुरी देवी मंदिर है वहाँ पर सती माता के शरीर का ऊपरी भाग माना जाता है, इसीलिए वहाँ पर सती माता की पूजा होती है। नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में कुंजापुरी देवी मंदिर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है टिहरी नरेश का भव्य महल जो कि नरेंद्र नगर के पास जंगल में स्थित है, उसको क्या कहा जाता है। स्टूडेंट, टिहरी नरेश का भव्य महल जो कि नरेंद्र नगर के पास जंगल में स्थित है उसे आनंद स्पा कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कंडोलिया पहाड़ी की ढाल पर बसा है। स्टूडेंट, कंडोलिया पहाड़ की ढाल पर ब-, पहाड़ी की ढाल पर बसा है श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल। स्टूडेंट, श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल कंडोलिया पहाड़ी की ढाल पर बसा है। नेक्स्ट पॉइंट है अठारह सौ चौरानवे में गौना झील टूटने से अधिक हानि हुई थी श्रीनगर को। स्टूडेंट, अठारह सौ चौरानवे में गौना झील टूटने से अधिक हानि हुई थी श्रीनगर को, जो कि पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है पौड़ी जिले में मालिनी नदी के तट पर स्थित कण्वाश्रम, जो कि प्राचीन काल में शिक्षा का एक महान केंद्र था और वहाँ पर उसको क्या माना जाता था कि वहीं पर भरत का जन्म भी हुआ था और जिसके कि माता-पिता मेनका की पुत्री शकुंतला और राजा दुष्यंत उसके पिता थे। और जो भरत है जिसके नाम पर आज हमारे देश का नाम भारत पड़ा है, उस भरत की माता का नाम था शकुंतला और उसके पिता का नाम था दुष्यंत। और स्टूडेंट, इनका जो भरत का जो जन्म हुआ है उस स्थान को महाकवि कालिदास ने किसलय प्रदेश के नाम से उस उसको बताया है। स्टूडेंट महाकवि कालिदास ने जहाँ पर भरत का जन्म हुआ है उस स्थान को किसलय प्रदेश कहा है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रसिद्ध कमलेश्वर मंदिर स्थित है। स्टूडेंट प्रसिद्ध कमलेश्वर मंदिर पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, शंभु निशंभु पर्वतों के पास स्थित शिव मंदिर नीलकंठ महादेव मंदिर पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। स्टूडेंट शंभु निशंभु पर्वतों के पास स्थित शिव मंदिर है नीलकंठ महादेव मंदिर जो कि पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, कालिका माता मंदिर जो कि जहाँ पर प्रत्येक तीसरे वर्ष सर्दियों में मेला लगता है। कालिका माता का वह मंदिर बीरोखाल पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। स्टूडेंट कालिका माता का वह मंदिर जहाँ पर प्रत्येक तीसरे वर्ष सर्दियों में मेला लगता है, कालिका माता का ऐसा मंदिर बीरोखाल पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, धारी देवी मंदिर उत्तराखंड, जिन्हें कि जो धारी देवी हैं उनको उत्तराखंड की रक्षक देवी भी कहा जाता है और वहाँ पर क्या है वो अलकनंदा नदी के ऊपर स्थित हैं जो धारी देवी मंदिर है। तो स्टूडेंट वो धारी देवी मंदिर श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और जो धारी देवी हैं उनको उत्तराखंड की रक्षक देवी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ज्वालपा देवी मंदिर, जिन्हें कि जो कि जो ज्वालपा देवी मंदिर है वो नाबालिका नदी के तट पर स्थित है और ज्वालपा नदी मंदिर सतपुली पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खिरसू कहाँ पर स्थित है? स्टूडेंट प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खिरसू पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, भीलेश्वर व नीलेश्वर पर्वतों के बीच में बागेश्वर बसा हुआ है। स्टूडेंट भीलेश्वर व नीलेश्वर पर्वतों के बीच में बागेश्वर नगर बसा हुआ है। जो बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट है वो भीलेश्वर व नीलेश्वर पर्वतों के बीच में बसा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है, ऐतिहासिक, धार्मिक तथा पुरातत्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण तैलीहाट मंदिरों का समूह बैजनाथ में स्थित है और ये बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। स्टूडेंट, ऐतिहासिक, धार्मिक तथा पुरातत्व की दृष्टि से महत्वपूर्ण तालीहाट मंदिरों जो तैलीहाट मंदिर हैं उन तैलीहाट मंदिरों का समूह बैजनाथ स्थित है बागेश्वर में। नेक्स्ट पॉइंट है, शिव पार्वती के विवाह स्थल के रूप में प्रसिद्ध है बैजनाथ बागेश्वर। स्टूडेंट, शिव पार्वती के विवाह स्थल के रूप में प्रसिद्ध है बैजनाथ बागेश्वर। जो प्रसिद्ध अनासक्ति व लक्ष्मी आश्रम है वो कौसानी बागेश्वर में स्थित है, जबकि अभी हमने पढ़ा शिव पार्वती के विवाह स्थल के रूप में जो प्रसिद्ध स्थान है वो है बैजनाथ बागेश्वर और प्रसिद्ध अनासक्ति व लक्ष्मी आश्रम कौसानी बागेश्वर में स्थित है। अनासक्ति आश्रम व लक्ष्मी आश्रम कौसानी बागेश्वर में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, रक्षाबंधन के अवसर अवसर पर बगवाल मेले के लिए प्रसिद्ध देवीधुरा बाराही धाम कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? स्टूडेंट, रक्षाबंधन के अवसर पर जहां पर बगवाल मेला लगता है वो प्रसिद्ध स्थान देवीधुरा बाराही धाम है चंपावत डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट पॉइंट है, तीन जिलों जिसमें कि अल्मोड़ा, नैनीताल व चंपावत की सीमा पर स्थित है देवीधुरा। स्टूडेंट, जो देवीधुरा स्थान है जिसे कि बाराही धाम कहा जा रहा है और उस देवीधुरा में ही रक्षाबंधन के अवसर पर बगवाल मेले का आयोजन किया जाता है। और स्टूडेंट, जो देवीधुरा है वो चंपावत डिस्ट्रिक्ट में आता है और यह देवीधुरा तीन जिलों अल्मोड़ा, नैनीताल व चंपावत की सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, बाराही धाम में चंपा देवी व ललित ध्वजा महाकाली की प्रतिष्ठा बारहवीं सदी में कराई गई थी चंद राजाओं के द्वारा। स्टूडेंट, जो बाराही धाम है वहाँ पर चंपा देवी व ललित ध्वजा महाकाली की प्रतिष्ठा बारहवीं सदी में कराई गई थी चंद्र राजाओं के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है, पूर्णागिरी मंदिर जो कि प्रसिद्ध शक्तिपीठ है और वहाँ पर चैत्र नवरात्र में मेला लगता है। तो स्टूडेंट क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो पूर्णागिरी मंदिर है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। स्टूडेंट, पूर्णागिरी मंदिर चंपावत डिस्ट्रिक्ट में है और पूर्णागिरी मंदिर को प्रसिद्ध शक्तिपीठ कहा जाता है और यहाँ पर चैत्र नवरात्र का मेला भी लगता है। नेक्स्ट पॉइंट है, अखिल तारिणी मंदिर जहाँ जिस जहाँ पर कि उपशक्तिपीठ है और पांडवों ने घटोत्कच का सिर पाने हेतु इस अखिल तारिणी मंदिर में प्रार्थना की थी। तो स्टूडेंट अखिल तारिणी मंदिर लोहाघाट चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, कुमाऊं में केदारनाथ व बद्री भगवान के मंदिर कहाँ पर स्थित हैं? स्टूडेंट कुमाऊं में केदारनाथ व बद्री भगवान के मंदिर द्वाराहाट अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, कुमाऊं क्षेत्र का पहला नगर किसे माना जाता है? स्टूडेंट कुमाऊं क्षेत्र का पहला नगर चंपावत को माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, जनजातीय आस्था का केंद्र घटकू मंदिर कहाँ पर स्थित है? जनजातीय आस्था का केंद्र घटकू मंदिर चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रसिद्ध बालेश्वर व क्रांतेश्वर मंदिर तथा एक हथिया नौला कहाँ पर स्थित है? स्टूडेंट प्रसिद्ध बालेश्वर व क्रांतेश्वर मंदिर तथा एक हथिया नौला चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, विवेकानंद से संबंधित प्रसिद्ध मायावती आश्रम जहाँ से प्रबुद्ध भारत पत्रिका का प्रकाशन होता था, वो प्रसिद्ध मायावती आश्रम चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, कुमाऊं मंडल के सर्वाधिक लोक पूजित शीघ्र फलदायी व न्याय के देवता जिन्हें कि गौरल या गौरिया कहा जाता है या भनरिया कहा जाता है या ग्वेल या गोलू देवता कहा जाता है, उनका मूल स्थान चंपावत स्थित गौरिल चौड़ को माना जाता है। स्टूडेंट कुमाऊं में इनके अन्य स्थान नैनीताल के घोड़ाकाल में घोड़ाखाल में व अल्मोड़ा के चितई, जिसे कि परमोच्च न्यायालय कहा जाता है, वहाँ पर स्थित है। स्टूडेंट जबकि गढ़वाल मंडल में जौनपुर टिहरी में गौरिया नाम से एक मंदिर है तथा पौड़ी में कंडोलिया देवता के नाम से गोलू देवता का एक मंदिर है। नेक्स्ट पॉइंट है, पूर्णागिरी शक्तिपीठ व पाताल रुद्रेश्वर महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? स्टूडेंट पूर्णागिरी शक्तिपीठ व पाताल रुद्रेश्वर महादेव मंदिर चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, वर्ष में दो बार कृषि मेला, जिसे कि कृषि कुंभ कहते हैं, दो बार वर्ष में कृषि मेला कहाँ पर लगता है? स्टूडेंट उत्तराखंड में वर्ष में दो बार कृषि मेला लगता है कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर में। नेक्स्ट पॉइंट है, द्रोण सागर व गिरी सरोवर स्थित हैं। द्रोण सागर व गिरी सरोवर स्थित हैं काशीपुर उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में। जो द्रोण सागर है और जो गिरी सरोवर हैं, ये दोनों ही काशीपुर उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। नेक्स्ट पॉइंट है चैती। चैती मंदिर जिसे कि बाल सुंदरी मंदिर कहा जाता है, आदि शक्ति बाल रूप में पूजित होती हैं इस मंदिर में और चैत में चैती का मेला भी इस चैती मंदिर में लगता है और यह चैती मंदिर या बाल सुंदरी मंदिर काशीपुर के निकट में स्थित है। स्टूडेंट, चैती या बाल सुंदरी मंदिर जहाँ पर आदि शक्ति बाल रूप में पूजित हैं और चैत में यहाँ पर चैती में मेला लगता है, तो ये मंदिर चैती मंदिर जो कि बाल सुंदरी मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, ये काशीपुर के निकट स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है बयाल व रणबुंगा चंपावत में है, कसारी बुंगा बागेश्वर में है, जबकि सतबुंगा नैनीताल में है। स्टूडेंट, बयाल व रणबुंगा चंपावत में है, कसारी बुंगा बागेश्वर में है, जबकि सतबुंगा नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है। स्टूडेंट, नेक्स्ट पॉइंट है राज्य के रूपकुंड। जो रूपकुंड है वो चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। पाताल भुवनेश्वर गुफा पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। हाट कालिका मंदिर पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। देवीधुरा पाषाण युद्ध चंपावत में चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और नली नल दमयंती ताल नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। चितई मंदिर गोलू देवता का जो मंदिर है वो अल्मोड़ा में स्थित है और सुखताल वो भी अल्मोड़ा में स्थित है। वंशी नारायण मंदिर ये भी चमोली में स्थित है। ये सभी स्थल रहस्यमयी और आश्चर्यजनक स्थल हैं। स्टूडेंट, ये बताया गया है कि अभी हमने जिन स्थलों को पढ़ा, जिसमें कि रूपकुंड जो कि चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, पाताल भुवनेश्वर गुफा जो कि पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, हाट कालिका मंदिर जो कि पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, देवी धुरा पाषाण युद्ध जो कि चंपावत डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, नल दमयंती ताल जो कि नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, चितई मंदिर जो कि अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, सुखताल मंदिर जो सुखताल है वो अल्मोड़ा में स्थित है, बंसी नारायण मंदिर जो कि चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ये सभी जो मंदिर हैं, ये सभी जो दर्शनीय स्थल हैं, ये सभी उत्तराखंड के रहस्यमयी और आश्चर्यजनक स्थलों में आते हैं। तो स्टूडेंट, आज हमने अपने उत्तराखंड के जितने भी ऐतिहासिक, धार्मिक और पर्यटन स्थल थे उनके बारे में आज हमने सारे पॉइंट्स को कंप्लीट कर लिया है। स्टूडेंट, अपना ये लेक्चर यहीं तक रखते हैं। आई होप आपको समझ में आया हो और अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम उत्तराखंड के प्राचीन व उपनामों वाले प्रमुख स्थलों के बारे में पढ़ेंगे। स्टूडेंट अभी का लेक्चर यहीं पे रखते हैं। Thanks for watching.